आज बनाने जा रहे हैं कुल्फ़ी। तो ये देखिए, यहाँ पर एक लीटर दूध है और ये है हमारे पास इतनी चीनी। चीनी मीठी भर होने के लिए हमने लिया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा चीनी ले लीजिएगा। आज हम बनाएंगे कुल्फ़ी चीनी को कैरमलाइज करके। तो ये जो चीनी है, चलो इसको हम कैरमलाइज करते हैं। इसको आप इस तरह से रख दीजिएगा और गैस की फ्लेम को आप धीमा कर दीजिएगा। इसको बनाने के लिए आप मोटे तले का बर्तन इस्तेमाल करिएगा। अब इसको धीमी धीमी आंच पर इस तरह से थोड़ा सा पकने देते हैं। अब ये देखिए, चीनी जो है हल्की हल्की मेल्ट होने लगी है। अब ये देखिए इस तरह से हो गई है। तो अब एक कलछी आप ले लीजिए, कोई भी चमची ले लीजिए और इसको इस तरह से आप चलाते रहिए। आप चलाएंगे आप तो ये अच्छे से पक जाती है, नहीं चलाने में ना नीचे से जलने लगती है। गैस की फ्लेम को आप एकदम से धीमा ही रखिएगा, तेज बिल्कुल भी नहीं करिएगा। अब ये देखिए चीनी जो है अच्छे से पिघल गई है। तो अब इसकी फ्लेम को हम बंद कर देते हैं। अब ये दूध आप उस बर्तन में डाल दीजिएगा जिसमें इसको गाढ़ा करना है। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई ली है। अब इस दूध को हम इसमें डाल देंगे। बढ़िया फुल क्रीम आप लीजिएगा दूध। तो एक लीटर पूरा दूध इसमें हम डाल देंगे। और अब इसको चढ़ा दीजिए आप गैस के ऊपर। अब इसकी फ्लेम को आप एकदम से तेज कर दीजिएगा। और ये जो आपने अभी चीनी ये तैयार की है, इसको आप इसमें डाल दीजिएगा। ये देखिए थोड़ा सा ठंडी हो गई तो गाढ़ी गाढ़ी सी हो रही है, तो इसको पूरा आप इसमें डाल दीजिएगा। दूध ठंडा होगा तो ये ऊपर को उबाल नहीं मारता है, नहीं तो ये एकदम उबाल ऊपर को आ जाता है। अब ये देखिए कितना टाइट टाइट इस तरह से है, तो इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये चीनी देखिए इस तरह से टाइट टाइट सी हो जाती है। ये देखो, ये अभी क्या है ना, ये अभी आराम से घुल जाएगी। ये देखिए अभी पत्थर जैसी है। ये देखो, अब देखिए दूध का कलर भी है वो भी आपका चेंज होने लगा है। तो बस इस तरह से थोड़ा करते रहिएगा। जब उबाल आ जाएगी तब लगभग ये सब चीनी जो है दूध में ही मेल्ट हो जाती है। दूध में उबाल आ गई है और ये देखिए चीनी जो है दूध में अच्छे से घुल मिल गई है, बस इतनी जरा सी बची है, तो ये भी अभी घुली जा रही है। अब ये देखिए दूध का कलर इस तरह से दिखने लगा है, कितना अच्छा सा दिख रहा है, प्यारा सा। तो चलिए इसको हल्का सा और ये जो चीनी है इसको घोलने तक और इसको पका लेते हैं भी।
अब ये देखिए चीनी अच्छे से दूध में मेल्ट हो गई है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये हमने लिया है मिल्क पाउडर, तो दो चम्मच हमने मिल्क पाउडर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा दूध, और ये दूध रूम टेम्परेचर वाला है तो थोड़ा सा ही दूध अभी डालिएगा और इसको घोल लीजिए। दूध अच्छे से घोल लिया, इसमें देखिए लम्स बिल्कुल भी नहीं है। अब इसको हम मिला देंगे दूध में। अब यहाँ पर हमने लिया है कॉर्न फ्लोर, तो ये दो चम्मच हैं, हमने भर भर के ले लिए हैं, इतना बड़ा चम्मच है। तो अब इसमें भी हम डालेंगे रूम टेम्परेचर वाला दूध, तो थोड़ा सा आप इसमें दूध डाल दीजिएगा पहले, इसके बाद इसको अच्छे से मिला लीजिएगा। ऐसा मिलाइएगा कि इसमें भी गुट्ठल ना पड़ने पाए। इसको भी देखिए अच्छे से हमने घोल दिया है। अब इसको भी हम इसमें डाल देंगे दूध पे। तो आप इस तरह से आप फटाफट इसको आप डाल दीजिए। ओहो, चम्मच भी हमारा इसमें घुस गया, कोई बात नहीं। फ़िलहाल इसको हम पहले ऐसे फटाफट मिला लेते हैं, क्योंकि इसको डालते ही ना ये दूध जो है एकदम से गाढ़ा होने लगता है। अब हमने इसको घोल दिया। अब ये देखिए चम्मच हमारा जो घुस गया था, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। अब आपको इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, इसको कितना गाढ़ा करना है अभी हम आपको आगे बताएंगे। फ़िलहाल इसको इस तरह से कंटिन्यू चलाते रहिएगा। अभी देखिए काफ़ी पतला पतला हो रहा है। थोड़ी देर पकने के बाद अब ये देखिए दूध जो है इस तरह से गाढ़ा हो गया है, तो चमची में इस तरह से लिपट रहा है, ये देखिए इस तरह से। तो अब इसकी फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसको रूम टेम्परेचर में अच्छे से ठंडा कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये ठंडा हो गया और ये गाढ़ा गाढ़ा भी अब दिखने लगा है। अब ले लीजिए मिक्सी का जार और इस पूरे मिश्रण को आप इसमें डाल दीजिए। तो अभी इससे ना बहुत और सॉफ्ट सा हो जाएगा। अभी देखो इस तरह से दिख रहा है, बहुत और अच्छा सा सॉफ्ट सा हो जाता है। तो चलिए पूरे मिश्रण को हम इसमें डाल देते हैं। अब इस तरह से हमने इसको डाल दिया है और ये है हमारे पास कुछ बादाम और ये पिस्ता, इनको हमने महीन महीन कट कर लिया है। तो थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें गार्निश के लिए रख देंगे। तो ये देखिए इस तरह से आधा हम इसमें डाल देंगे, आधा हम गार्निश करेंगे। दोनों चीज़ें आप थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल दीजिए।
ये यहाँ पर लिया है इतना हमने इलायची पाउडर, ग्रीन इलायची पाउडर, यहाँ पर आप इतना डाल दीजिए। आइए अब इसको हम अच्छे से पीस लेते हैं। अब ये देखिए इस तरह से ये बढ़िया सा तैयार हो गया है। कुल्फ़ी जमाने के लिए हमने यहाँ इस तरह से छोटे-छोटे से ये बर्तन ले लिए हैं। आप अपने हिसाब से कोई भी बर्तन ले लो जिसमें आपको कुल्फ़ी जमानी है। इस तरह से रहता है ना कि सब फैमिली मेम्बर को एक एक दे दिया तो आराम से वो खा भी लेते हैं और कुल्फ़ी भी अच्छे से जम जाती है। तो अब ये जो मिश्रण है हमने जो तैयार किया था, अब ये हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा डाल देते हैं। पूरा मिश्रण जो है हमारा इतने में आ गया है। अब ये देखिए इस तरह से हमारा ये तैयार हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे बचा हुआ पिस्ता और बादाम। तो ये ऊपर से अच्छे से गार्निश इसको कर दीजिए। इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा सा आता है, लुक भी बहुत अच्छा सा लगता है। अब इसमें पिस्ता जो है पिस्ता डाल दीजिए। ड्राई फ्रूट्स की मात्रा तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा जितनी करनी हो उस हिसाब से कर दीजिए। हम तो यहाँ अच्छे खासे भर भर के ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं, तो हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है और टेस्ट भी अच्छा सा आ जाता है। ये है इन डिब्बों के ढक्कन। तो इन डिब्बों के ढक्कन को इसमें अच्छे से आप बंद कर दीजिए। इससे क्या रहता है, जो एक्स्ट्रा बर्फ़ है इसके अंदर कुल्फ़ी के अंदर नहीं जा पाती है और कुल्फ़ी अच्छे से बनकर तैयार होती है। तो चलिए इन सभी ढक्कनों को इसमें हम अच्छे से सेट कर लेते हैं। इस तरह से हमने इनको अच्छे से ढक दिया है। अब इसको हम कम से कम छः से आठ घंटे हम फ्रिज में अच्छे से सेट होने के लिए रख देते हैं।
और ये देखिए कितनी बढ़िया जो कुल्फ़ी है जमकर तैयार हो गई है। और ये बनाने में भी इसको देखिए दिक्कत नहीं होती, आराम से बन जाती है। तो ये देखिए स्वादिष्ट कुल्फ़ी बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरह से बनाइएगा, आपको भी इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और बहुत ही इजी रेसिपी के साथ। तब तक see you, take care, bye bye.